हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही healthy और टेस्टी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसको बनाया मैंने palak के साथ और इसके लिए बनाने के लिए मैंने हाफ़ के जी palak लिया है और इसको अच्छी तरह धुल लेंगे और बिल्कुल बारीक बारीक इसको काट लेंगे। दो चम्मच लिया है मैंने मूंग की दाल और इसको एक दो घंटे के लिए भिगो लेंगे। कुछ मसाले लेंगे, मसाले में मैंने लिया है चार पाँच लहसुन, चार पाँच हरी मिर्च लिया है, चार पाँच लहसुन की कलियाँ और एक से डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा और एक प्याज। इसके साथ कुछ मसाले ऐड करेंगे। मसाले में वन टेबल स्पून लिया है धनिया साबुत और वन टेबल स्पून लिया है ज़ीरा साबुत। इसको साबुत ही डालें, इससे अच्छा फ्लेवर आएगा। और उसको पीस कर निकाल लेंगे और उसी मिक्सर में डाल देंगे जो दाल है भीगी हुई। और इसके साथ पानी नहीं डालेंगे, दाल को थोड़ी सी मोटी मोटी पीस लेंगे। और सारी चीज़ों को इकट्ठा करेंगे और थोड़े से मसाले इसमें और ऐड करेंगे। मसाले में मैंने लिया है वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी और हाफ़ टी स्पून अजवाइन। अजवाइन इसमें ज़रूर डालें। और इसके साथ लिया है मैंने टू टीस्पून लिया है मैंने चाट मसाला और इसमें वन फोर टी स्पून लिया है हींग और वन टीस्पून लिया है इसमें नमक। हींग और अजवाइन इसमें ज़रूर डालें और नमक और मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें और इसके साथ palak को ऐड करें। palak में पानी कम होगा तो बाइंडिंग अच्छी तरह से होगी और ज़्यादा फिर से कुछ चीज़ें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और सारे मसाले को नमक और मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें और फिर से मैंने दो चम्मच इसमें, दो से तीन चम्मच मैंने इसमें बेसन लिया है। बेसन डाल देने से इसमें बाइंडिंग अच्छी तरह से हो जाएगी और ज़्यादा लिक्विड ही नहीं होगा और अच्छी तरह से बाइंड हो जाएगा। हमें इसको steam में करना है तो उसके लिए मैंने गैस पर पानी भी रखा हुआ है। एक से डेढ़ गिलास पानी रखें क्योंकि इसको हमें दस से बारह मिनट या पंद्रह मिनट तक हमें इसको steam में रखना है, तभी हमारी टिक्की तैयार होगी। तो छोटे छोटे से मैंने टिक्की बनाए हैं और इसको रख दिया स्टेनर में और इसमें रख दिया गैस पर और 10 से 15 मिनट में इसको हटा लेंगे और थोड़ा सा ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद ही निकालेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। और इसके बाद अगर आपकी मर्ज़ी है इसको इसी तरह से सर्व करने की तो आप उसको इसी तरह से सर्व कर सकते हैं। और फिर मैंने इसको स्टोर करने के लिए रख दिया है। आप जितना मर्ज़ी हो उतना आप उसको निकाल लें और बाकी आप स्टोर कर दें वन वीक के लिए। और इस तरह से मैंने इसको रख लिया है और थोड़ा सा मैंने हल्का सा इसको फ्राई किया है। तो बहुत ही कम ऑयल डालें या आपकी मर्ज़ी है तो नहीं भी डालें, इस तरह से भी हल्का सा गर्म करें और उसको सर्व करें। बहुत ही चटपटी सी, healthy सी, टेस्टी सी हमारी ये टिक्की तैयार हो गई है। ना तो इसको छानना है और ना तो बहुत ही ज़्यादा मेहनत है। एक बार अगर बना लेंगे तो वन वीक के लिए आपको काम आ जाएगा और ये रमज़ान के लिए भी बहुत ही अच्छी रेसिपी है, इसे तो ज़रूर बनाएँ और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank you so much.